Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा Knitting pattern. तो देखिए इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसे आप लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो बहुत ही प्रिटी सा पैटर्न है। तो इस पैटर्न को बनाने के लिए आपको जो Fande चाहिए होंगे वो सात के मल्टीपल से होंगे, यानी कि सात Fande, सात Fande, सात Fande, सात Fande लेते हुए जाएंगे और प्लस दो Fande एक्स्ट्रा रखेंगे। और ये जो डिज़ाइन है ये आठ रो का डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सोलह Fande लिए हैं, चौदह Fande इसके सात के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार सात सात Fande लिए हैं तो चौदह Fande हो गए, प्लस दो Fande एस स्टिच के लिए लिए हैं तो सोलह Fande नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो Fande सीधे बुनेंगे, एक दो। अब एक Fande के तीन Fande बनाएंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, थोड़ा सा लूज ही रखेंगे इस Fande को, वन, फिर जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री। अब एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, तीन Fande सीधे, एक दो तीन। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो Fande सीधे बुने, एक Fande के तीन Fande बुने, एक फंदा स्लिप किया, तीन Fande सीधे। ये सात फंदों का पैटर्न है, दो चार छः सात। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से दो Fande सीधे, एक दो, एक Fande के तीन Fande बनाएंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, सीधा बुनेंगे, थ्री। एक फंदा पर्ल बाय स्लिप करेंगे, तीन Fande सीधे, एक दो तीन। तो देखिए एस स्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एस स्टिच है, सीधा बुन लेंगे। तो पहली रो कंप्लीट हो गई है, दूसरी रो है और रॉन्ग साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार Fande उल्टे, एक दो तीन, स्लिप किया हुआ फंदा भी उल्टा ही बुनेंगे, चार, तीन फंदे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे उल्टे बुने, तीन फंदे स्लिप किए, दो फंदे उल्टे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे ही रखेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस स्टिच उल्टा बुनेंगे। तीसरी रो है, सीधी साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब देखिए ये आगे के दो फंदे और एक फंदे के तीन फंदे बनाए थे, टोटल पांच फंदे हैं। इसको लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। तो फ्रंट लूप से पीछे वाले तीन फंदे आगे लाएंगे और आगे वाले दो फंदे बैक लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब इसको लेफ्ट नीडल पर लेंगे और आगे की साइड से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और तीन फंदों का एक फंदा बुना, दो फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप किया, तीन फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए पांच फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से तीन फंदे आगे लेकर जाएंगे और आगे वाले दो फंदे बैक लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब आगे की साइड से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एस स्टिच सीधा बुनेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। एस स्टिच भी उल्टा ही बुनेंगे। पांचवी रो है और सीधी साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा पाल बाय स्लिप करेंगे। अब एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, लूज ही रखेंगे थोड़ा सा, वन, फिर जाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, एक फंदा स्लिप किया, एक फंदे के तीन फंदे बुने, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदे के तीन फंदे बुनेंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, सीधा बुनेंगे, थ्री, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच सीधा बुन लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो है रॉन्ग साइड, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा आगे ही रखेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे। अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बुने, तीन फंदे स्लिप किए, चार फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदे स्लिप करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, ए स्टिच उल्टा। पांचवी रो है सीधी साइड है, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे की साइड से दो फंदे आगे लेकर आएंगे और आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे, दो फंदे सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा बैक लूप से बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, एक फंदा स्लिप किया, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट इस किए, दो फंदे सीधे बुने, तीन फंदों का एक फंदा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे, पांच फंदे इस तरफ को राइट टू लेफ्ट इस करेंगे, पीछे की साइड से दो फंदे आगे लाएंगे, आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे, दो फंदे सीधा बुनेंगे, एक, दो, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे।
तो देखिए आठवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू एट रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए बहुत ही प्रिटी सा पैटर्न है, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं फिर से ऐसे ही और नए नए पैटर्न के साथ। Till then bye bye friend.